हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education clinic. आज हम बात करेंगे बात के बारे में कि बात क्या है आखिर और बात का यदि इफ़ेक्ट आपकी बॉडी पे ज़्यादा हो तो आपको क्या तकलीफ़ होती है। आयुर्वेद के अनुसार हमारी बॉडी का जो स्वभाव है उसको तीन कैटेगरी में बांटा गया है, वात, पित्त और कफ। इसका मतलब होता है कि हमारी बॉडी के अंदर बॉडी का यदि एक नेचर यानी एक स्वभाव यदि डोमिनेट करे तो हमें कुछ सेट ऑफ सिम्टम्स आ सकते हैं और यदि लगातार वो सिम्टम्स बने रहें तो फिर हमें उसके बाद कुछ बीमारियां, कुछ तकलीफ़ हो सकती हैं जो हमारी लाइफ के लिए लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती हैं और हमारी लाइफ की जो क्वालिटी है उसको प्रभावित करती हैं। तो हमें आज ये समझना है कि वात इफ़ेक्ट क्या है और बात को हम सिम्टम्स के आधार पे नॉर्मली साधारणतः कैसे समझ सकते हैं। एक आम इंसान कैसे समझे कि उसकी बॉडी के अंदर वात इफ़ेक्ट है। वात इफ़ेक्ट को समझने के लिए सिंपली हमें ये समझना है कि यदि वात इफ़ेक्ट आपकी बॉडी में ज़्यादा है, यदि वात का प्रभाव आपको ज़्यादा है बॉडी के अंदर, तो आपके जॉइंट्स में इन्फ्लामेशन आएगी, जॉइंट में स्वेलिंग आएगी, आपके मसल्स का, का हेल्थ प्रभावित होगा, आपकी नर्व्स का हेल्थ प्रभावित होगा और आपकी जो मूवमेंट है, बात से मतलब है मूवमेंट, आपकी जो मूवमेंट है वो रिस्ट्रिक्टेड होगी। यानी यदि आपको वात इफ़ेक्ट है तो मॉर्निंग में आपको स्टिफनेस महसूस हो सकता है, आपकी गठान में पेन हो सकता है, आपको जॉइंट्स के लेवल पे स्वेलिंग आ सकता है और हाफ एन आवर मतलब आधा एक घंटे कई बारी मॉर्निंग में देखा जाता है कि आपकी बॉडी अच्छे से मूव नहीं करती है, बॉडी के अंदर स्टिफनेस रहती है और जो वात इफ़ेक्ट होता है वो मॉर्निंग टाइम में ज़्यादा होता है। जैसे जैसे डे प्रोग्रेस करता है तो वात इफ़ेक्ट बॉडी के अंदर कम भी हो जाता है और बॉडी थोड़ा सा बेटर भी महसूस करती है। यानी बहुत सारे लोग हैं दुनिया में कि जो मॉर्निंग उनकी बहुत अच्छी नहीं होती, वो मॉर्निंग में रिस्ट्रिक्टेड होते हैं, वो फाइट करते हैं और रेगुलेट करने के लिए, बॉडी को रेगुलेट करने के लिए फिजियोलॉजिकली, मेंटली बहुत उन्हें फाइट करना पड़ता है, हार्ड वर्क करना पड़ता है, एक एडजस्टमेंट करना पड़ता है। दूसरे लेवल पे यदि मैं बात के प्रभाव को यदि एक्सप्लेन करूं तो फिर आपका नर्वस सिस्टम, क्योंकि जैसे जैसे बात पड़ता है हमारा नर्वस सिस्टम भी सेंसिटाइज होता है, सेंसिटिव होता है और उसके नर्वस सिस्टम के अंदर जो बायोकेमिकल बैलेंस है वो थोड़ा सा गड़बड़ा जाता है और न्यूरॉन्स के अंदर यानी जो न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, जो न्यूरॉन्स हैं, जो हमारी ब्रेन की सेल्स हैं, वो बात के प्रभाव पड़ने से बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड, बहुत ही डिप्रेसिव, बहुत ही लेज़ी महसूस करते हैं। और दिमाग के लेवल पे भी बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि वो मेंटली बहुत ज़्यादा अलर्ट और एक्टिव नहीं रहते फर्स्ट फेज़ में जब वो मॉर्निंग में उठते हैं, लेकिन जैसे जैसे टाइम प्रोग्रेस करता है वो थोड़ा सा बेटर महसूस करते हैं। तो दिमागी बीमारियों में भी वात इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा पाया जाता है। जैसे जैसे आपका वात बढ़ता है जिन लोगों को बात इफेक्ट ज़्यादा होता है उनको डिप्रेशन, माइग्रेन, एंजाइटी और स्पेशली द मूड डिसऑर्डर बहुत ज़्यादा देखा जाता है। कई बार वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव और एनर्जेटिक आपको दिखते हैं, बट कई बार बहुत ही नेगेटिव और डिसओरिएंटेड आपको दिखते हैं। तो ये सब बात वाले रोग होते हैं। अब बात की कैटेगरी में यदि मैं सिस्टम वाइज बात करूं तो आपका नर्वस सिस्टम और आपका स्केलेटन सिस्टम और आपका मस्कुलर सिस्टम और आपका आ, मतलब जो नर्व्स है, नर, न्यूरॉन्स वाला, न्यूरॉन्स के साथ साथ पेरिफेरल नर्वस सिस्टम ये प्रभावित होता है और आपकी स्पाइन में जो स्पाइनल नर्व्स हैं वो बहुत ज़्यादा प्रभावित होती हैं। यानी स्पाइन के लेवल पे भी आप स्टिफनेस देखते हैं और जॉइंट के लेवल पे भी स्टिफनेस देखते हैं। आ, जितने भी आर्थराइटिस संबंधित यानी जितने भी जॉइंट पेन से संबंधित या आर्थराइटिस से संबंधित आप प्रॉब्लम्स हैं वो सब बात वाले लोगों को होती हैं। तो बात के इफ़ेक्ट को समझने के लिए हमें ये समझना होगा कि हमारी बॉडी का सिम्टोमेटिक नेचर क्या है, यानी हमारी बॉडी कैसे रिएक्ट करती है, कौन से सिम्टम्स एंड साइंस शो करती है अर्ली मॉर्निंग या फिर डे टू डे लाइफ में भी। तो हम अपने सिम्टम्स के आधार पे ये कैटेगराइज कर सकते हैं कि हमारी बॉडी बात के अंदर आती है, पित्त के अंदर आती है या कफ के अंदर आती है। तो अब हम बात करेंगे कि बात मैनेजमेंट क्या है। बात के सिम्टम्स पे हमने बात कर ली, बात के प्रभाव को हमने जान लिया, तो बात मैनेजमेंट क्या होगा। यदि किसी को बात इफेक्ट बहुत ज़्यादा होता है तो बात को हम कैसे कम कर सकते हैं। सबसे पहली बात है कि बात को कम करने के लिए आपको अपने फूड को मॉडिफाई करना होगा। मतलब फूड के अंदर खटाई, चावल, चीनी, मैदा आप ये बिल्कुल बंद कर दीजिए। यानी वाइट वाइट जो फूड है वो आपको स्टॉप करना होगा। Refined food in any form is not good for the Vata effect patient. Vata वाले रोगों लोगों के लिए किसी भी तरह का रिफाइंड, किसी किसी भी तरह का डेवलप्ड फूड जिसमें कि जिसको कि डेवलप्ड किया गया है वो अच्छा नहीं है। आप किसी भी तरह का डेवलप्ड राइस यानी रिफाइंड राइस ना खाएं, नेचुरल राइस खाएं या ब्राउन राइस खाएं। फिर आप जो चपाती है, जो ब्रेड है, ब्रेड ना खाएं, अच्छी नॉर्मल रोटी खाएं, चपाती खाएं। प्लस आप मैदा का इस्तेमाल ना करें, वाइट का जो शुगर है वो बिल्कुल बंद कर दें और वाइट शुगर से बनी हुई चीज़ें बिल्कुल बंद कर दें। प्लस जो बात वाली चीज़ें हैं जैसे कि गोभी है, आपका आलू है, बैंगन है, आपका अरबी है, ये सब आपको बंद करना होगा बात इफ़ेक्ट को कम करने के लिए। अब दूसरे नंबर पे हम आते हैं कि यदि ये फूड रिस्ट्रिक्शंस हो गई तो फिर ऐसे कौन से फूड हैं जिनको हम खा सकते हैं और जो हमारी हेल्थ के लिए भी बेनिफिट देंगे और हमारे बात को भी रेगुलेट करेंगे। आप हल्का गुनगुना पानी पीजिए, लगभग तीन लीटर, आठ से दस ग्लास पूरे दिन के अंदर। बात पेशेंट के लिए गर्म पानी पीना बहुत अच्छी हैबिट है, उससे आपको सिस्टम भी रेगुलेट होता है, प्लस जॉइंट्स और नर्व्स में जो इन्फ्लामेशन आती है वो भी कम हो जाती है।
दूसरे नंबर पे आप हल्दी का दूध पी सकते हैं या फिर लिमिटेड अमाउंट में, बहुत जिसका राइट डोज आप लें। हल्दी का ज़्यादा सेवन करने से आपको गर्मी हो सकती है, तो वो आप हल्दी का दूध आप ले सकते हैं। जिंजर आप ऐड करें अपने मिल्क में या चाय कॉफ़ी आप ले, लेते हैं तो इससे आपको बात को रेगुलेट करने में बड़ी आ, मदद मिलेगी। अब दूसरे लेवल पे जो फूड है, आप गुड़ खाएं चीनी की जगह और आप चना खाएं। उबला हुआ चना भी खा सकते हैं और रोस्टेड चना भी खा सकते हैं। यानी कि लगभग 100 ग्राम चना और 50 ग्राम गुड़ आप डेली खाएं किसी भी फॉर्म में, तो वो आपके लिए बेनिफिट देगा। उससे आपका सिस्टम रेगुलेट होगा, बात रेगुलेट होगी। प्लस सबसे अच्छी बात यह है कि बात रेगुलेट करने के साथ साथ चना और गुड़ आपको अच्छा आयरन, अच्छा कैल्शियम, अच्छा प्रोटीन प्लस अच्छा न्यूट्रिशन देगा, अच्छा फॉलिक एसिड देगा, जिससे कि आपको एक कंप्लीट न्यूट्रिशन भी मिल जाएगा। यानी एक अच्छा स्नैक्स हो स्नैक्स होगा आपके लिए, तो उससे आपको न केवल डाइजेशन में हेल्प मिलेगी बल्कि आपको अच्छा न्यूट्रिशन भी मिलेगा, जिससे अच्छा कैल्शियम, फॉलिक एसिड वाइट मिलने के कारण आपकी बॉडी में रेगुलेट होगा आपका सिस्टम, ब्लड का सर्कुलेशन बेटर होगा। नेक्स्ट पॉइंट, आप एप्पल खाएं और अमरूद खाएं, जिससे कि अच्छा फाइबर मिलेगा, आपको अच्छा विटामिन बी ट्वेल्व मिलेगा। और नट्स में आप पिंड खजूर खा सकते हैं, दैट इज़ अ गुड. वॉलनट खा सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा है बात रोगों के लिए। बट काजू, बादाम, पिस्ता और जो दूसरे ड्राई फ्रूट्स हैं और मूंगफली, वो आप अवॉइड करें, उससे थोड़ा सा बात आपका डिस्टर्ब हो सकता है। तो ये तो है फूड मैनेजमेंट। इसके बाद आता है कि भाई एक्सरसाइज मैनेजमेंट क्या हो सकता है। बात पेशेंट को जो जॉइंट्स का मूवमेंट एक्सरसाइज है वो बहुत हेल्पफुल है, जो कि योग साइंस में क्रियाओं के नाम से या सूक्ष्म व्यायाम के नाम से जाना जाता है, तो वो आप कर सकते हैं। स्ट्रेचिंग आप कर सकते हैं, जॉइंट्स की rotation clockwise anti clockwise movement exercise आप कर सकते हैं, that is helpful. Plus massage, आप मसाज के बाद हल्के गर्म पानी से यदि नहाते हैं तो बाद इफेक्ट आपकी बॉडी में कम होता है। प्लस गर्म पानी आपको पीना है एंड द मेक श्योर करना है कि कुछ भी ना हो तो आप नॉर्मली 30 से 40 मिनट वॉक ज़रूर करें, तो दैट इज़ अ हेल्पफुल. और बात की जो प्रॉब्लम है वो फिर नॉर्मली आपकी सबसाइड हो जाएगी, बट इट्स टेक टाइम, क्योंकि बात हो या पित्त हो इसका इफ़ेक्ट काफ़ी डोमिनेट करता है और काफ़ी टाइम में आता है, लेकिन उसको डिक्लाइन करने के लिए, कम करने के लिए एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है। नेचुरली आपकी बॉडी उसको ठीक कर सकती है, बट आपको ये सब मेथड अप्लाई करने होंगे, डाइट रिस्ट्रिक्शंस, एक्सरसाइज प्लस कुछ फूड जो हमने वीडियो में बनाए बताए हैं ये आपको ऐड करने होंगे, तो आपका बात मैनेजमेंट प्रॉपरली हो जाएगा। और बात से संबंधित 80 रजिस्टर्ड प्रॉब्लम्स हैं जो बात के कारण डेवलप होती हैं, उन सब में आपको फ़ायदा होगा और आप विद इन ए थ्री मंथ्स देखेंगे कि some sign and symptoms completely dissolve और आपको नॉर्मली बॉडी की स्टिफनेस, पेन और बॉडी अच्छे से रेगुलेट हो गई है। लेकिन उसके लिए आपको ये प्रोसेस लगातार करना होगा, डेली बेसिस करना होगा। तो that is a very important management of the Vata. हमने इस पर काफ़ी रिसर्च की है, काफ़ी पढ़ाई की है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। आपको जो मैंने टिप्स दिए हैं वो आप समझ पाएंगे और आप अपनी बॉडी को कैटेगराइज कर पाएंगे और उसके कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप अपनी लाइफ स्टाइल का चुनाव करेंगे और बात संबंधित बीमारियों से बच पाएंगे। उसके बाद फिर भी यदि आपको कोई सिम्टम्स है और आप, आप हमसे कोई CONSULTATION चाहते हैं तो उसके लिए हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आइकन बेल हिट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you very much.